नमस्कार मित्रों, आज का दिन आपके लिए बहुत शुभ हो। मैं हरीश नवल आपके <clears throat> शुभ दिन की कामना करते हुए मैं अपनी बात आगे बढ़ाता हूँ जो हमने जारी की थी। आज मैं <clears throat> मुनिश्री के बारे में बता करके समझिए कि इसके बाद हम फिर किसी <clears throat> दूसरे संत के बारे में आपसे बात करना चाहेंगे। मैं <clears throat> क्षमा कीजिए, गला कुछ गड़बड़ हो रहा है। देखिए, आपको एक बात आप जानते ही हैं कि यूँ तो जंगलों में जाकर के, वनों में जाकर के तपश्चर्या करना बहुत मुश्किल तो है, लेकिन समाज से दूर रह कर के एकांत में संयम कर लेना आसान है। असली संयम लोभ को जो का शमन तो तभी है जब हम संसार में हों, महानगरों में रहते हुए भी हम वो सब न कर पाएँ जिसका लोभ हो जाता है। वन में तो कुछ वैसा होगा ही नहीं, वहाँ तो अकेले संत हैं, साधु हैं, ऋषि मुनि हैं, तो वहाँ वो सारी चीज़ें नहीं आती। पर आचार्य तुलसी ये कहते थे कि संत को सामाजिक होना चाहिए। महान साधक आचार्य तुलसी के सामाजिक सरोकार अन, सरा, सरोकार अनुकरणीय थे। अब मैं कुछ अंश इसका अपने उपन्यास रेतीले टीले का राजहंस पढ़ूँगा। मुझसे कल पूछा था फ़ोन करके मेरे मित्र ने कि ये रेतीले टीले का राजहंस क्यों नाम रखा आपने? तो मित्रों मैं पहले बताऊँ कि लाडनू जो जगह है राजस्थान में और जिसका ऐतिहासिक संबंध है कौरव पांडवों के युग से, और कौरव भाग करके वहाँ पर छिप गए थे, वहाँ रेतीले टीले हैं। तो और जो तुलसी वहाँ पर उनका उद्भव हुआ, उन्होंने वहाँ जन्म लिया और तुलसी के जन्म पर मैंने आपको बताया था कि उनकी माता ने सपना देखा था, तो सपने में उन्होंने राजहंस भी उड़ता हुआ देखा था। बाद में मैंने बताया था कि कुछ पंजों के निशान छत पर पाए गए थे, वो ऐसी घटना कुछ जिसका वर्णन <clears throat> आता है। तो तब मैंने ये नाम रखा रेतीले टीले का राजहंस, तो ये लाडनू के उससे। आचार्य तुलसी समाज की छोटी से छोटी इकाई की भी चिंता करते थे। समाज में उन्हें शांति की स्थापना करनी थी, विवाद की नहीं। उनके समान उस समय कोई धर्मगुरु नहीं था। वे सामाजिक सरोकारों को धर्म से जोड़ते थे। समाज में व्याप्त ऊंच नीच, जातिवाद, स्त्री के प्रति स्वामित्व के विचार आदि को वे अधर्म मानते थे। दहेज के लिए प्रताड़ना उन्हें स्वीकार नहीं थी। उस समय हरिजनों के अधिकारों की चेतना जागने लगी थी। आचार्य श्री उनके विषय में चिंता करते थे।
दिल्ली के एक प्रवचन में उन्होंने जो किया, वह बड़े बड़े धर्मगुरु भी नहीं कर, करते। <clears throat> धर्म और समाज को लेकर वे मुनि नथमल से इस विषय पर चर्चा कर रहे थे। प्रवचन अभी आरंभ नहीं हुआ था। आचार्य श्री ने मुनि नथमल से कहा, संत केवल धार्मिक नहीं होना चाहिए, उसका मूल उत्स उसके सामाजिक होने में है। गुरुदेव सत्य कहते हैं, आपने तो सामाजिक बुराइयाँ दूर करने की मुहिम छेड़ रखी है, उसे समस्त भारत पसंद कर रहा है, धर्म संघ आपके साथ है। परंतु मेरे साथ होने से आप सबको विरोध सहन करना पड़ता है ना, आचार्य श्री ने कहा। मुनि श्री कुछ न बोले, बस गुरु को निहार कर रह गए। प्रवचन आरंभ हुआ। प्रवचन में कुछ हरिजन आकर सम्मिलित हो गए, जिन्हें देखकर कुछ छोटे मन के बड़े लोगों ने उनका विरोध किया और उनसे उठकर चले जाने को कहा। जब वे नहीं उठे, आयोजक उन पर बल प्रयोग करने लगे। यद्यपि दूरी अधिक थी, परंतु आचार्य श्री यह सब देख रहे थे। उन्होंने यह दृश्य देखकर कहा, मैं आयोजकों से एक सवाल पूछना चाहता हूँ। जब आपने मेरे प्रवचन को सार्वजनिक यानी सबके लिए घोषित किया है तो फिर किसी जाति विशेष के श्रोताओं को इस प्रकार प्रवचन न सुनने का आदेश देकर क्यों उनका अपमान किया जा रहा है? हमारा प्रवचन यदि सार्वजनिक न भी लिखा होता, तब भी सुनने का हक सभी को है। आयोजकों पर घड़ों पानी फिर गया। आचार्य श्री स्वयं हरिजन बस्तियों में जाकर लोगों से मिलते थे। दरअसल उनका मन एक सच्चे समाज का निर्माण करना चाहता था, जहाँ छोटे बड़े का पैमाना व्यक्ति के गुण ना हो, ना कि धर्म जाति या स्थान। पैमाना व्यक्ति के गुण हो, ना कि धर्म जाति या स्थान। विशेष रूप से महिलाओं के उत्थान के लिए वे कुछ ना कुछ करते ही रहते थे। महिलाओं के लिए सबसे अधिक बल वे शिक्षा प्रदान करने में देते थे। पर्दा प्रथा का वह सर्वथा अंत चाहते थे। विधवा होने की स्थिति में महिलाओं के लिए पिछड़ी हुई सामाजिक मान्यताओं में बदलाव लाना चाहते थे। उनका एक दृढ़ मत था कि जब तक महिलाएँ जागृत नहीं होंगी, तब तक समाज निर्माण का कार्य अधूरा रहेगा, समाज जागृत नहीं होगा। आप सोच सकते हैं कितनी महत्वपूर्ण बात उन्होंने इतने वर्ष पूर्व की, जबकि देश अभी आज़ाद नहीं था और उस समय भी, आज भी आप देखते हैं हरिजनों की बस्तियाँ लोग जला देते हैं। अभी मैंने पढ़ा था कहीं कुछ महीने पहले कि राजस्थान में एक बारात निकल रही थी तो बग्गी पर दूल्हा जा रहा था, पता चला हरिजन है तो उसको बग्गी से उतार कर उसको मारपीट की गई, बग्गी तोड़ दी गई। सोचिए ये क्या, कैसा, किस देश में हम लोग किस विचार में रहते हैं। आचार्य तुलसी ने पर्दा प्रथा जैसे अति संवेदनशील विषय पर खुले रूप में बोलना शुरू किया। उन्होंने मुनि नथमल से इस विषय पर चिंतन करने के बाद कहा, अब हमें पर्दा आदि सामाजिक बुराइयों के खिलाफ बोलना और लिखना भी चाहिए। बोलने के साथ साथ लिखना भी बहुत महत्वपूर्ण है नथमल। यह कहकर वे तीक्ष्ण दृष्टि से मुनि नथमल को देखने लगे। वे जानते थे कि मुनि नथमल का बौद्धिक स्तर बहुत ऊँचा है, वे तत्वदर्शी हैं। उनकी हर प्रतिक्रिया आचार्य श्री को हमेशा मूल्यवान लगती थी।
मुनि नथमल ने चश्मा उतारते हुए अपने आराध्य गुरु की ओर देखा। बात बड़ी पैनी थी। विशेष रूप से राजस्थान में पर्दा प्रथा जोरों पर थी। चश्मा पुणे आँख पर लगाकर मुनि नथमल ने धीमे स्वर में कहा गुरुदेव, ऐसा करने से तो विवाद हो जाएगा, नहीं तो चर्चा का विषय तो बनेगा ही। आचार्य तनकर बैठ गए और बोले, बने तो बने चर्चा का विषय, सामाजिक बुराइयों का यदि विरोध करना है तो चर्चा के भय से कब तक रुकेंगे? पर्दा ही क्यों? छुआछूत, बाल विवाह, वृद्ध विवाह, दहेज आदि की मांग, ये सब ऐसी समस्याएँ हैं जिनके विषय में हमें अपना मत स्पष्ट करना ही होगा। मुनि नथमल अवाक अपलक गुरु को निहार रहे थे। वे आरंभ से ही गुरुदेव जैसा बनना चाहते थे। वे जानते थे कि प्रकृति गुरुदेव की ऐसी है कि जब तक वे कोई बात गहन रूप से नहीं समझ लेते, तब तक मौन रहते हैं। जब समझ जाते हैं, फिर उनका मन उस बात को बलपूर्वक प्रस्तुत करने को उत्सुक रहता है। उन्होंने गुरु से पूछा, गुरुदेव, पर्दे के विषय में आप क्या सोचते हैं? आचार्य के मन में जो भी चिंतन चलता था, वे अपने सबसे अधिक मेधावी और सबसे प्रिय शिष्य के आगे ही सबसे पहले रखते थे। यदि कहीं कुछ ऊंच नीच होगी तो मुनि नथमल उससे अवगत करा देंगे। उन्होंने कहा, पर्दा संकीर्णता का परिचय देता है। पर्दा अज्ञान का द्योतक है। पर्दा असंयम का पोषक है। यह नारी जीवन के लिए अभिशाप है। जब तक महिलाएँ पर्दे की रूढ़ी से मुक्त नहीं होंगी, विकास के आयाम नहीं खोज सकेंगी। कहते कहते भावावेश में आचार्य का चेहरा नथमल जी को गुलाब सा दिखा, जो लाल हो गया था, पर खिल रहा था और उसे खुशबू भी आने लगी थी। विनीत स्वर में उन्होंने पूछा फिर आप महिलाओं को क्या कहेंगे? पर्दा तो उनके जीवन का एक विशिष्ट अंग है। गुरु की ओजस्वी वाणी प्रस्फुटित हुई। मुनि नथमल जी, मैं महिलाओं को पर्दा छोड़ने का परामर्श देता हूँ। साथ ही आगाह भी करता हूँ कि बहनें एक गड्ढे को छोड़कर दूसरे गड्ढे में गिरने की मूर्खता ना करें। आश्चर्य से मुनि नथमल ने पूछा, गड्ढे में गिरना, गिरने की मूर्खता? क्या तात्पर्य गुरुदेव? अर्थात पर्दा छोड़कर महिलाओं का विलासता या फ़ैशन के प्रवाह में बहना ठीक नहीं। मुनि नथमल की आँखों में गुरु के प्रति सम्मान की चमक दिखलाई देने लगी। पर्दे के बारे में आचार्य तुलसी के विचार प्रकाशित हुए। रूढ़िवादी लोगों को अच्छा नहीं लगा, किंतु जो लोग समय को पहचान रहे थे और उसके साथ चलना चाहते थे, उन्हें राह दिखने लगी। आरंभ में कोई प्रभावी परिणाम नहीं निकला। मुनि नथमल ने आचार्य श्री से विमर्श किया, गुरुदेव, कलकत्ता में काम आरंभ तो हुआ, पर तस्वीर बदली नहीं। आचार्य बोले, इस इस ओर हमारे काम की गति और अधिक तेज होनी चाहिए। क्यों ना हम एक अभियान चलाएँ, उसके तहत पर्दे के विरुद्ध बात करेंगे। नथमल ने कहा, गुरुदेव, बात उचित लगती है। अभियान चलाएँगे तो शायद जल्दी सफल हो सके तो आप इस अभियान को कोई नाम दे दीजिए ना। आचार्य तुलसी बोले, इसका नाम रख देते हैं नया मोड़ और इसको तीव्र गति से बढ़ाते हैं।
नया मोड़ अभियान आरंभ हुआ। हज़ारों महिलाओं को इसने प्रभावित किया और परिणाम बहुत अनुकूल आने लगे। विशेष रूप से तेरापंथ समाज की महिलाएँ विकास की राह पर तत्परता से बढ़ने लगी। पर्दा उनके विकास में अब तक बाधक था। उसे छोड़ते ही एक नए उजाले की ओर आचार्य श्री के कारण वे जा सकी। यहाँ भी उन्हें विरोध का सामना करना पड़ा। यहाँ भी अंततः संघर्ष ने हमेशा की तरह उनका साथ दिया और धीरे धीरे पर्दा उठने लगा। दोस्तों, मैं आपको बस विश्राम नहीं, इसलिए कि जब तक आप इसको पढ़ेंगे तब तक मैं दूसरा बोल दूँगा। मैं पुनः मिलता हूँ आपसे।